हलो माई यूटूब फैमली नमस्ते राम राम कैसे हैं आप आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे खुश होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ तो जी सुबह सुबह का टाइम है अभी करीबन आठ बजे हैं और आप देख सकते हैं दूप भी आगई है बहुत अच्छी आज सुबह सुबह से आज बहुत अच्छा मोसम था विल्कुल साफ आसमान था और रिहान को मैं अभी स्कूल चोड़के आ गई थी और आज अरगु क्योंकि आज मैंने रिहान के लिए जब लंच बनाया तो सब् collabor का लें मैंने सिर्फ मर zij बनाती हूं कई बार ना रिहान का ल नृम्च सिर्फ सिपरेट उसी का बनाती हूं जो इस स्पेशल उसी के लिए हो और अपना जो है मैं बाद में बनाती हूं लेकिन आज मैंने सब् लेकि चाहे भीने का तो उनका भी मन करता है बेशक वो बोले ना लेकिन टेस्टी तो लगती है फिर मैंने सोचा चलो खाना तो आज मुझे बनाने की टेंचन है नहीं तो टाइम भी था तो आज थोड़ी सी डस्टिंग कर ली जाए सफाई कर ली जाए क्योंकि इतने दिन से कि शादी की तैयारियों में शोपिंग के चक्कर में मैं घर को पे न बिल्कुली ध्यान नी दे पारी थी और सुबह ऐसा होता था बस मैं खाना बनाती थी और कई बार तो ऐसा हुआ है मैं जाडू ही लगा पाई और पोचा तो लगाई नी पाई तुरंट मुझे मतलब घर से निकलना होता था शोपिंग के लिए तो इतने दिन से मेरा मार्केट आना जाना इतना हो रहा था कि बस मिल्कुली टाइम नीथा घर के लिए मेरे पास और यह आप देख सकते हैं इतने सारे कपड़े ये धुले हुए हैं ये वैसे तो सारे और ये एक बार के धुले अगरा था मुझे इनको अच्छे से तैय लगा के अलमारी में रखू मैं तो जैसा कि मैंने पहले बताया मैं काम करती थी और जैसा काम मतलब जो मोटा मोटा काम होता था ना घर का वस खाना बनाना हलकी फुल की साफ सफाई करना वस वो करके मैं निकल जाती थी तो इसी वात में पांच चै दिन पहनले जो गीत वीद शुरू हो जाते हैं हमारे यहां वो स्टार्ट हो जाएंगे तो आगे के व्लोग में आप सभी वही देखेंगे मेरे वीडियो में तो अभी आप मेरे व्लोग में बने रहिएगा आगे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो करते हैं तो जी सारे कपड़े ते लगा के मैंने अच्छे से अलमारी में सेट किये पहले और देर सारे कपड़े थे तो देर भी लगी थी इतने में गुलचन भी आ गए थे और उनको भूख लगी थी तो मैंने उनके आते ही सबसे पहले बना दी उनके लिए घरमा गरम रोट गुल्शन और मम्मी को खाना देने के बाद मैं आ गई थी छट साफ करने के लिए और मैं अपने लिए भी रोटी ना बना के रखके आगी थी क्योंकि मुझे पता था आज मुझे हो जाएंगे बहुत सारे काम और मैं जाओंगे ठक और ठकने के बाद मैं बिना नहाए तो खाना बिल्कुल खाऊंगी नी और इतना ठक जाऊंगी फिर मेरा दिल करेगा नी रोटी बनाने का तो मैंने फटा फट से अपने लिए भी उसी टाइम बना के रख दी और कोई नी ठंडी हो भी गई तो मैं उसको एक तरीका और है मुझे उसे घी लगा के सेख लेती हूँ तो वो रोटीया बड़ी टेस्टी लगती है खाने में तो जी इतने दिन से मैं बिल्कुल ध्यान नहीं दे पारी थी घर में चट पे भी बहुत ही मिट्टी हो रही थी और आज कल ना हमारी चट पे रोज मोर आ जाते हैं वो भी बहुत गंदगी फैला देते हैं तो इस वज़े से भी चट जल्दी गंदी हो जाती है और फ्रेंस किसी ने मुझे से पूछा था कि आप मतलब शादी है आपके घर में तो आपने क्या खरीदा है वो में मतलब दि कि भी होगी तो जी और यहां मैं अपने लिए मैंने यूस बनाया है क्योंकि मैं बिल्कुल अपने उपर बिल्कुल रहा है और अप शादी के चकर में बिल्कुल बिल्कुल भी टाइम नहीं मेरे पास اور देखो अपने भी घर के काम होजाते हैं फिर उधर भी मुझे जाना पढ़ता है क्योंकि मेरे भाई का गर यहां से बिल्कुल जादा दूर नहीं है तो मुझे बुलाई लेती है भापी किसी ना किसी काम से क्योंकि वो भी अकेली है तो और शादी के घर में तो आप लगों को पता ही है कितने काम हो जाते हैं तो इसलिए सोचा मैं और कुछ नी तो डेली जूस तो पीऊंगी क्योंकि जो मैं ओरेंज का जूस पीती हूं जिसमें विटमिन सी होता है काफी अच्छा रहता है विटमिन सी स्किन के लिए तो बस यही सोचा है मैंने डेली कुछ भी हो जाए जूस तो मेरे को पीना ही पीना है और जाडू लगाने के बाद हमेशा होता है मैं पोचा ही लगाती हूं लेकिन मुझे याद आया यार मुझे तो बात्रूम के बाल्टियां भी दोनी है और मैंने एक बार पोचा लगा दिया तो फिर मैं नहाए बगार तो रही नहीं सकती हूं तो अगर इसलिए मैंने सोचा पहले बाल्टियां भी दो ती उसके बाद ही पोचा लगाऊंगी तो इसलिए मैंने सबसे पहले बातरूम के बाल्टियाद होई वैसे ज़्यादा गंदी नहीं हो ती और मेरा ऐसा है ना मैं एक बार काम में किसी में लग जाओ ना फिर मैं सोचती हूँ ये भी करनू और ये भी करनू तो अगर मैं एक करना लीना तो उसके बाद मुझसे कोई नहीं हो ता इसी बजे सी वज़े मैं अच्छे से साफ करने के बाद मैं चली गई थी नहांए और मैं यहां पे अपना मॉस्यराइजर लगा रही हूं काम कि मैं चांई सब्सक्राइदो कर चाह रहाए तो दो बच गए थे मुझे प काम करते करते तो काफी लेट भी हो गया था तो फ्रेंट्स आज के व्लोग को मैं यहीं रखूंगी सब को वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके प्लीज जरूर बताना मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का ओल पर सेट कर लीजिए तो मिलत एक नई वीडियो में तद्दक के लिए बाई बाई